हेलो स्टूडेंट, इस क्लास में आप लोग का स्वागत है। आज क्लास में हम लोग समझेंगे class 11th का सेट समुच्चय एक्सरसाइज 1.4, 1.3, 1.2, 1.1 ये सब हम लोग कंप्लीट कर चुके थ्योरी के साथ एक्सरसाइज। अब देखो क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 19 तक भी हम लोग कंप्लीट कर चुके। 19 तक में क्या ना ए थ्योरी पे बना हुआ था, number of A union B बराबर क्या number of A plus number of B और माइनस में number of A intersection B. ये थ्योरी पे हम लोग क्या ना पढ़ चुके थे। थोड़ा सा दो मिनट ध्यान देंगे, रिवीजन कह लेते हैं इस चैप्टर के लिए क्या क्या थ्योरी पे हिसाब बनता है। पहले तो हम लोग क्वेश्चन नंबर एक से लेके उन्नीस तक ए थ्योरी पे बना और ए थ्योरी बना और इसी को हम लोग वेन डायग्राम से हम लोग बहुत से क्वेश्चन बनाए। वेन डायग्राम में क्या था कि ये यूनिवर्सल सेट था और इसको मान ले यूनिवर्सल सेट, उसमें से कोई दो गो पार्ट काट लेते हैं। इस पार्ट को मान लेते सेट ए और इस पार्ट को मान लेते थे सेट बी। और यहाँ पे ए ना पार्ट तीन भाग में बटा हुआ तो इसको मानते थे ए बी और सी। तो सेट ए में पार्ट क्या क्या आ रहा है, ए ए बी आ रहा है, तो ए बी क्या है, सेट ए का पार्ट है। फिर बी सी क्या है, सेट बी का पार्ट है नहीं, और बी जो है सेट ए और सेट बी दोनों का पार्ट है। बस इस तरीके से हम लोग सॉल्व किए थे। अब यहाँ पे क्या ना, अब इसमें क्या ना ये दो सेट था। अब दो सेट पे ना क्वेश्चन नंबर एक से लेके उन्नीस तक में था। अब देखो सेट क्या ना तीन सेट होगा। जैसे यहाँ पे number of A union B union C, ये तीन सेट आ गया। कितना सेट, तो ए बी और सी, तीन सेट आया। तब फॉर्मूला क्या होता है, number of A plus number of B plus में नंबर ऑफ सी और माइनस में number of A intersection B minus में number of B intersection C और माइनस में number of A intersection C और प्लस में number of A intersection B intersection C, ये फार्मूला होता है। अब इस फार्मूला पे क्या ना हम लोग क्या ना क्वेश्चन नहीं सॉल्व करेंगे, इस फार्मूला पे हम लोग और क्वेश्चन बहुत कम सॉल्व होता है। इसी को ना अब हम लोग सॉल्व करने के लिए वेन डायग्राम यूज करते हैं। क्या ना वेन डायग्राम, जैसे यहाँ पे फार्मूला पे भी क्वेश्चन बनाए और वेन डायग्राम पे भी। तो वेन डायग्राम पे बनाना तो इसको क्या ना यूनिवर्सल सेट मान लिए। यूनिवर्सल जैसे सेट दो सेट में था वैसे तीन सेट में होगा। तो यहाँ पे क्या सेट हो जाएगा, तीन पार्ट कट जाएगा, तीन पार्ट काट ले लो। और इस सेट ए, इस सेट बी और ये सेट सी, तीन पार्ट कट जाए। क्यों? क्योंकि तीन सेट है, इसमें दो सेट था तो दो पार्ट कटा, तीन सेट है तो तीन पार्ट। अब देखो सब तीन सेट काटे तो इसमें सब कुछ न कुछ पार्ट बट गया, तो इसको ऐसे मान लेते हैं ए बी सी, और डी ई एफ जी ऐसे। तो हर एक पार्ट को मान लिए ए बी सी, जैसे यहाँ पे तीन पार्ट में डिवाइड हो गया तो ए बी सी मान लिए उसी प्रकार से। अब कहे ए सेट ए का पार्ट बताओ, सेट ए, सेट ए में क्या क्या आ रहा है कि ए आ रहा है, बी आ रहा है और ई आ रहा है और डी आ रहा है। नहीं, सेट ए में देखो ना ए बी डी और ई आ रहा है। फिर कहेगा सेट बी वाला बताओ, सेट बी वाला क्या बताएंगे, बी सी ई एफ बताएंगे, राइट। और सी का बताएगा क्या, डी ई एफ जी, इस तरह से। अब कहे क्या ना ए और बी का पार्ट बताओ, सेट ए और बी का भाग, तो सेट ए और बी का भाग क्या हो जाएगा, सेट ए और सेट बी का भाग इतना ही है ना, तो बी और ई हो जाएगा, क्या हो जाएगा बी और ई। फिर कहेगा सेट ए और सी का पार्ट बताओ, तो ए और सी का पार्ट ए वाला हो जाएगा, डी और ई हो जाएगा। अब कहेगा बी और सी का पार्ट बताओ, तो बी और सी का पार्ट ही वाला हो जाएगा एफ, राइट है। तो इस तरीके से हम लोग वेन डायग्राम से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो बात समझ में आ गई, तो इसको रफ करते। अब देखो क्वेश्चन नंबर 20 क्या मिटा ले, इसको हम लोग मिटा लेते हैं। देखो अब क्वेश्चन नंबर हम लोग को समझना आसान हो जाएगा एक्सरसाइज वाला। देखो क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 में कह रहा है एक अनुसंधानकर्ता के तीन पीओ पी क्या ना दूध, कॉफी और चाय की वरीयता जानने के लिए 100 विद्यार्थियों को साक्षात्कार, अ, लिया, लिया। अब यहाँ पे क्या ना इसको यहाँ पे एक क्या ना वेन डायग्राम बना लेते, राइट है। ये यूनिवर्सल सेट में यहाँ पे क्या ना सर्वेक्षण में कितने विद्यार्थी हैं, तो 100 विद्यार्थी, कितना विद्यार्थी, 100 विद्यार्थियों के साक्षात्कार किया गया। उनमें से सूचित किया गया कि 10 विद्यार्थी पिए, तीनों पिए, मतलब यहाँ पे तीन प्रकार के विद्यार्थी हैं जो एक मिल्क पी रहा है, अ, मिल्क, फिर कॉफ़ी और तीसरा क्या टी, ये ले लिए। तो मिल्क कॉफ़ी टी तीन प्रकार के विद्यार्थी हैं। उसमें से ये पार्ट ए मान लिए और इसको ले लो A B C D E E F G, इस तरीके से मान लिए। तो 100 विद्यार्थी, तो पूरा यूनिवर्सल सेट में 100 विद्यार्थी है। करा उन्होंने सूचित किया कि 10 विद्यार्थी तीनों पीते हैं, तीनों पीते क्या ना मिल्क कॉफ़ी और टी। तो मिल्क कॉफ़ी टी पीने वाला क्या है, ये तो यहाँ पे बी ई जो है, ई देखो, ई क्या ना मिल्क भी पी रहा है, कॉफ़ी भी पी रहा है और टी भी पी रहा है। केवल ई जो है ही क्या ना मिल्क कॉफ़ी टी दोनों पी रहा है। तो मिल्क दो यहाँ पे कह रहा है कि तीनों 10 विद्यार्थी ऐसे हैं जो तीनों पी रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग को क्या ना लेना पड़ेगा, ई बराबर कितना दे दिया 10, ई बराबर दे दिया 10। फिर कह रहा है उन्होंने तीस कॉफ़ी और चाय पीते हैं, तीस कॉफ़ी और टी पीते हैं, तीस कॉफ़ी और टी, तो कॉफ़ी और टी, तीस कॉफ़ी और टी कौन होगा, ए वाला होगा, कॉफ़ी भी पी रहा और टी भी पी रहा है, मतलब ई प्लस एफ बराबर कितना, तीस। फिर क्या करा ना यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे बीस मिल्क और कॉफ़ी, मिल्क, मिल्क और कॉफ़ी, तो बीस मिल्क और कॉफ़ी ए वाला हो जाएगा, बी और ई, पहले बी प्लस में ई दिया हुआ कितना, बीस, राइट, बीस मिल्क और कॉफ़ी, मिल्क और कॉफ़ी यही पीने वाले हैं, बी प्लस ई। फिर तीस तो ए ले लिए, तीस कॉफ़ी और टी। फिर करा पच्चीस मिल्क और टी, तो मिल्क और टी, तो पच्चीस ए वाला हो जाएगा मिल्क और टी, तो इसको लिख दीजिए क्या ना, डी प्लस में ई बराबर कितना, पच्चीस। फिर करा बारह केवल मिल्क पीते हैं, बारह केवल मिल्क, बारह केवल मिल्क मतलब ए जो है खाली मिल्क पी रहा है, बी तो है मिल्क कॉफ़ी दोनों पी रहा है, डी जो है मिल्क टी दोनों पी रहा है, ई तो तीनों पी रहा था, केवल ए, केवल बारह केवल विद्यार्थी क्या पी रहे हैं, मिल्क, मतलब ए बराबर कितना, बारह। फिर कह रहा पाँच केवल कॉफ़ी पी रहे हैं, मतलब सी, सी जो है केवल क्या ना कॉफ़ी पी रहा है। फिर कह रहा आठ केवल टी पी रहा है, मतलब जी बराबर कितना हो जाएगा, आठ, ए लिख दिए। फिर अ, टी लिया था वेन आलेख से, तो इसको क्या बोलते हैं, वेन आलेख से प्रयोग करके ज्ञात कीजिए कि कितने विद्यार्थी ने तीनों में से कोई भी नहीं लिया था। मतलब सौ विद्यार्थी है उसमें से बता दिया गया मिल्क कॉफ़ी टी इतना ले रहे हैं, और कौन सा व्यक्ति जो है मिल्क कॉफ़ी और टी नहीं ले रहे हैं सौ विद्यार्थियों में, वो ज्ञात करना। तो उसको ज्ञात करने के लिए पहले हम लोग को ये ज्ञात करना पड़ेगा मिल्क कॉफ़ी और टी कितने पीने वाले विद्यार्थी हैं। तो उसको ज्ञात करने के लिए इसको मान लीजिए समीकरण फर्स्ट सेकेंड थर्ड और फोर और ए मान लो। अब यहाँ पे क्या ना ई का मान इसमें समीकरण सेकेंड में रख दे, ऐसे लिख दे ई का मान समीकरण। अब बहुत आसान है, एक क्वेश्चन देखो दूसरा क्वेश्चन देखेंगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा, बहुत आसान है। ई का मान समीकरण किस में रखने पे, सेकेंड में, तो सेकेंड में रखेंगे तो बी का मान क्या आ जाएगा ना, समझ रहे हैं ना, बी का मान दस आ जाए, यहाँ दस रखेंगे, दस इधर जा घट जाएगा तो दस आएगा। फिर ई का मान समीकरण किस में रखने पर, थर्ड में, थर्ड में रखने पर, थर्ड में, थर्ड में रखने पर, थर्ड में रखो तो ई का मान थर्ड रखेंगे तो एफ का मान क्या आ जाएगा ना, बीस आ जाएगा, राइट है, एफ का मान बीस आ जाएगा। फिर ई का मान समीकरण किस में रखने पर, फोर में, तो फोर में रखो ना तो ई का मान फोर में रखेंगे तो क्या आ जाएगा ना, डी बराबर पंद्रह आ जाएगा, राइट है, पंद्रह, तो ए सी डी निकल गया। तो हम लोग को ना कुल पीने वाले आ, मतलब यहाँ पे लिख सकते हैं मिल्क कॉफ़ी और टी पीने वाले विद्यार्थियों की संख्या, मिल्क कॉफ़ी टी पीने वाले वाले विद्यार्थी, विद्यार्थियों की संख्या। तो मिल्क कॉफ़ी टी पीने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या हो जाएगा, A plus B plus E C plus D plus E plus F, अब प्लस में जी, ए ए होता है ना। अब इसको क्या कह लीजिए ना, जोड़ लीजिए, राइट है। तो जोड़, इसको मिटा लेते हैं, राइट। देखो इसको मिटा ले, हम्म, और यहाँ से ना रफ कह लेते हैं। देखो अब यहाँ पे क्या ना, ए, ए का मान निकालो, ए का मान क्या आया 12, अब प्लस फिर बी, बी का मान क्या ना, बी का मान 10, अब प्लस सी, सी का मान क्या है, सी का मान 5, 5 प्लस में, प्लस में डी, डी का मान रख दो, डी का मान क्या ना, डी का मान हम लोग निकाले 15, अब प्लस फिर ई, ई का मान 10, अब प्लस एफ, एफ का मान क्या ना 20, अब प्लस जी, जी का मान रख दो, जी का मान क्या आ गया 8। अब इसको जोड़ लीजिए तो यहाँ पे आठ पाँच आठ दस अठारह, अठारह दो बीस, ए आ गया। फिर यहाँ पे दो, दो चार पाँच छः सात आठ एक, आठ, अस्सी आ गया। तो ये ना मिल्क कॉफ़ी टी पीने वाले विद्यार्थियों की संख्या कितना, 80, उसमें से नहीं पीने वाले विद्यार्थियों की संख्या, मिल्क कॉफ़ी और टी नहीं पीने वाले विद्यार्थियों की संख्या, तो विद्यार्थियों की संख्या, तो नहीं पीने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या हो जाएगा, कितना विद्यार्थी था, 100 विद्यार्थी, 100 में 80 घटा दो तो कितना आ गया 20, कितना आ गया 20। तो 20 विद्यार्थी ऐसे हैं जो मिल्क कॉफ़ी नहीं पिएंगे। यही हो गया क्वेश्चन नंबर 19, राइट है। तो इसको ना फिर से ध्यान से समझेंगे तो आसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो अपने आप बनाने आ जाएगा, राइट है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 19। तो इसको जल्दी से कॉपी कर लो, फिर समझते हैं क्वेश्चन नंबर 20। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे 21। 21 में ध्यान से समझेंगे, 21 भी हम लोग को अब समझ में आ जाए क्वेश्चन नंबर, क्योंकि हम लोग 20 में पूरे टाइम दे चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21 में क्या करा कि 25 विद्यार्थियों के सर्वेक्षण में यह पाया गया कि क्या ना 25 विद्यार्थी की सर्वेक्षण हो रहा है, उसमें से 15 गणित लिया था। तो यहाँ पे ना वेन डायग्राम से भी इसको बनाना है, तो वेन डायग्राम ना बना लो इसको, लो ये वेन डायग्राम बना लेते। ये यूनिवर्सल सेट है, उसमें से कितना विद्यार्थी है, 20 विद्यार्थी है जिसको सर्वेक्षण लिया गया, जिसमें से ना गणित लिया गया है ना, कुछ गणित लिए हैं और कुछ फिजिक्स लिए हैं, कुछ क्या ना केमिस्ट्री लिए हैं। ये तो इसको ना ए ए मान लो मैथ और ए फिजिक्स और एक केमिस्ट्री लिए हैं, जिसमें ए बी सी और डी ई एफ और जी ए ले लिए, राइट है। और ए अब क्या क्वेश्चन करा, ध्यान देंगे, पंद्रह गणित लिया था, पंद्रह गणित लिया था, गणित मतलब ए बी डी ई लिया नहीं, तो ए बी और डी प्लस में ई बराबर कितना पंद्रह, राइट है, ए दे दिया। फिर करा बारह भौतिक लिया था, बारह भौतिक मतलब फिजिक्स, तो फिजिक्स में क्या हो जाएगा बी सी बी सी और प्लस में ई और प्लस में एफ, नहीं ए ए ना फिजिक्स वाले इतना स्टूडेंट है तो कितना बारह, बारह लिख लिए। फिर करा दस केमिस्ट्री लिया था, केमिस्ट्री में ए सारे स्टूडेंट हैं तो डी ई और एफ प्लस में जी बराबर कितना दस, नौ, सॉरी कितना, सॉरी ग्यारह केमिस्ट्री लिया था, ग्यारह ए हो गया। फिर करा पाँच गणित और केमिस्ट्री लिया था, गणित और केमिस्ट्री, हाँ, पाँच क्या ना गणित और केमिस्ट्री लिया था, गणित और केमिस्ट्री, तो डी और ई, तो डी प्लस में ई बराबर कितना पाँच, पाँच। फिर करा ना कि नौ गणित और फिजिक्स लिया था, गणित और फिजिक्स, तो इसमें ए ए स्टूडेंट है तो बी प्लस ई, तो यहाँ लिख लेते हैं बी प्लस में ई बराबर कितना, आ, कितना नौ विद्यार्थी, नौ विद्यार्थी। फिर क्या करा चार भौतिक और केमिस्ट्री लिया था, तब फिजिक्स और केमिस्ट्री, तब फिजिक्स और केमिस्ट्री ये स्टूडेंट है, तो ई प्लस में एफ, ई प्लस में एफ बराबर कितना चार। फिर करा और तीन सभी विषय लिया था, सभी विषय मतलब ई जो है सब विषय लिए हुए, मैथ भी फिजिक्स भी और केमिस्ट्री भी, तो ई बराबर कितना दे दिया तीन दे दिया विषय लिए। तो उन विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए जो लिए थे केवल केमिस्ट्री, ए करा तो पहला में करा केवल केमिस्ट्री, तो केवल केमिस्ट्री मतलब क्या निकालना है जी निकालना है वाट। फर्स्ट में क्या निकालना केवल केमिस्ट्री। फिर सेकेंड में क्या निकालना केवल गणित मतलब ए फाइंड करना है, फिर केवल भौतिक मतलब सी फाइंड करना है, ए सब। तो पहले पहला क्वेश्चन बना लेते हैं केवल केमिस्ट्री। तो यहाँ पे देखो ये सब डाटा दे दिया, तो क्या करो ना ई का मान अब इसमें रख दो तो एफ निकल जाएगा, फिर ई का मान इसमें रख दो तो बी निकल जाएगा, और ई का मान इसमें रख दीजिए तो डी निकल जाएगा, राइट है। तो यहाँ पे समीकरण मान लो फर्स्ट सेकेंड और थर्ड, राइट है, इसको भी फोर्थ मान लो और फोर्थ, और ए तो हो गया फाइव और ए सिक्स, ए समीकरण हो गया, राइट है, सिक्स समीकरण। अब जी निकालना है तो जी निकालना तो जी तो इसमें है और इसमें है, तो पहले हम लोग को क्या करना पड़ेगा ई का मान, ई का मान सब लगता है आप लोग हल कर सकते हैं। ई का मान इसमें रख देंगे, ई का मान किसमें, समीकरण किसमें रख दो, पहले तो फोर में रख दो, और फोर में रखने पर, फोर में रखने पर ई का मान रखेंगे तो डी बराबर कितना आ जाएगा, आ, दो आ जाएगा, नहीं ई का मान पाँच रखेंगे तो दो आ जाएगा। फिर ई का मान, समीकरण, ई का मान समीकरण किसमें रख दो, फाइव में, फाइव में रख देंगे तो बी बराबर कितना आ जाएगा ना, सिक्स आ जाएगा ना। ई का मान तीन रखेंगे तो बी का मान क्या आ जाएगा, सिक्स। और फिर यहाँ पे अब कि ई का मान समीकरण किसमें रखने पर, और थर्ड में रखने पर, सॉरी सिक्स में रखने पे, तो सिक्स में रख दो तो ई का मान सिक्स रखेंगे तो एफ बराबर क्या आ जाएगा, वन, ए ज्ञात हो गया। और हमें क्या निकालना, डी, केवल केमिस्ट्री, तो केवल केमिस्ट्री निकालने के लिए यहाँ रख दो, तो इसमें लिख दो D E F, D E F का मान समीकरण किसमें रखने पर, थर्ड में, थर्ड में रखने पर, तो थर्ड में रखने पर, थर्ड में ही रखने पर तो डी का मान क्या निकाल चुके, डी का मान दो और प्लस ई का मान क्या आया तीन, तीन, और प्लस में एफ, एफ का मान क्या ना, एफ का मान हम लोग फाइंड किए, और एफ का मान कहाँ फाइंड किए, वन और वन, और प्लस में और जी, जी तो हम लोग को फाइंड करना है, और इक्वल टू, इक्वल टू जी, और इक्वल टू क्या ना ग्यारह। तो यहाँ पे जी बराबर आ जाएगा तीन दो पाँच, पाँच एक छः, इधर घट जाएगा ग्यारह माइनस छः, तो जी बराबर कितना आ गया पाँच। पाँच विद्यार्थी जो है केवल क्या लेगा, केमिस्ट्री लेगा। फिर करा केवल गणित। अब क्या करो ना कि इसमें ए बी और इसमें मान रख दो, समीकरण फर्स्ट में रख देंगे ए सॉरी बी और समीकरण सेकेंड में रख दो। आपकी क्या निकालना ना, केवल गणित, गणित मतलब क्या ना ए ज्ञात करना। तो ए ज्ञात करने के लिए बी डी और ई, बी डी ई का मान किसमें, समीकरण फर्स्ट में रखेंगे तो ए निकल जाएगा। फिर कराना केवल फिजिक्स, फिजिक्स मतलब क्या ना सी, सी निकालना तो बी ई एफ का मान समीकरण सेकेंड में रख दो तो सी निकल जाएगा। ऐसे अब करा भौतिक और केमिस्ट्री लेकिन गणित नहीं, तो भौतिक और केमिस्ट्री लेकिन गणित नहीं, तो भौतिक केमिस्ट्री कौन है, भौतिक और केमिस्ट्री ए है, और इसमें करा गणित नहीं होना चाहिए, तो गणित नहीं होना चाहिए तो ए भौतिक फिजिक्स हो गया। तो भौतिक और फिजिक्स, तो भौतिक और फिजिक्स तो ए है लेकिन गणित नहीं, तो ए बी और ई में तो गणित भी आ रहा है, तो खाली क्या हो जाएगा ना बी करा ज्ञात करने के लिए क्या, केवल बी, बी जो है मैथ सॉरी भौतिक और केमिस्ट्री, भौतिक केमिस्ट्री ये है, तो एफ, एफ निकलेगा, खाली एफ निकालने के लिए करा, क्यों, क्योंकि भौतिक और केमिस्ट्री एफ है लेकिन इसमें गणित नहीं है, गणित ई, ई तो, ई तो गणित ले लिया, एफ जो है भौतिक भी पढ़ रहा है और फिजिक्स केमिस्ट्री भी पढ़ रहा है लेकिन गणित नहीं पढ़ रहा है, तो इसमें एफ करा ज्ञात करने के लिए, तो एफ हम लोग इसमें क्वेश्चन में क्या कर दिया, एफ फाइंड करो। फिर अब करा इसमें गणित और भौतिक किंतु केमिस्ट्री नहीं, तो गणित और भौतिक ए है, तो गणित भौतिक लेने वाला क्या ए विद्यार्थी है, उसमें करा केमिस्ट्री नहीं, केमिस्ट्री ई तो केमिस्ट्री भी ले लिया, तो खाली इसमें क्या कर दिया बी।
तो इसमें कह दिया हम लोग को बी ज्ञात करने के लिए। तो हम लोग क्वेश्चन समझ गए और ज्ञात कर लेंगे। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 21। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर 22 भी इसी प्रकार है, 22, 23, 24, 25, 26 सब इसी प्रकार क्वेश्चन है और हम लोग बना सकते हैं। तो इसको नोट करो ना, क्वेश्चन नंबर सब बन जाएगा और एक 23 भी बन जाएगा, 24 भी बन जाएगा और 25 भी। अब इसमें लास्ट क्वेश्चन आप लोग को समझाते हैं क्या ना 26, तो इसको जल्दी से नोट कर लो, फिर देखते हैं 26। तो क्वेश्चन नंबर हम लोग समझेंगे 26। तो क्वेश्चन नंबर 26 में करा कि बच्चों की एक समूह में 35 फुटबॉल, जिसमें केवल क्या ना 20 फुटबॉल खेलते हैं, 22 हॉकी खेलते हैं और ना इसमें 25 क्रिकेट खेलते हैं। लो तो पहले वेन डायग्राम बना लो। तो इसमें क्या ना ए यूनिवर्सल सेट ले लिए और इस यूनिवर्सल सेट में तीन प्रकार के खिलाड़ी हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के खिलाड़ी हैं और ये तीनों प्रकार के खिलाड़ी को बना लो ऐसे। ये पहला तो फुटबॉल खेल रहा है जिसको एफ से डिनोट कह लो, और तीसरा क्या ना, और यहाँ पे क्या ना हॉकी, हॉकी को एस से सूचित कह लो, और क्रिकेट को सी से सूचित, तीन प्रकार के। जिसको मान लो A B C D E F और जी, ए मान ली। अब क्या कराना कि 35 फुटबॉल खेल रहे हैं, 35 फुटबॉल, फुटबॉल मतलब ए बी डी ई, तो ए प्लस में बी प्लस में डी प्लस में ई बराबर कितना, अब पैंतीस, पैंतीस फुटबॉल खेल रहे हैं, ए लिख दी। फिर करा जिसमें केवल क्या ना 20 फुटबॉल खेलते हैं केवल, तो ए, ए जो है केवल फुटबॉल खेल रहा है ना, अब बी ई एफ ए सब डी तो क्रिकेट भी खेल लेता, फुटबॉल भी, बी भी फुटबॉल भी खेल लेता, हॉकी भी खेल रहा है, और ई तो तीनों खेल रहा है, इसलिए ए जो है केवल क्या खेल रहा है, फुटबॉल खेल रहा है। तो इसमें एफ बराबर क्या दिया हुआ है 20, केवल फुटबॉल खेलने की विद्यार्थियों की संख्या कितना है 20। फिर करा 22 हॉकी खेलते हैं, तो 22 हॉकी खेल रहा है, तो 22 हॉकी खेल रहा है, तो हॉकी, तो हॉकी खेलने वाले पूरा स्टूडेंट हो गए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ना, बी प्लस में सी प्लस में ई प्लस में एफ बराबर कितना 22, 22, 22 बच्चे खेलते हैं। फिर करा ना 25 क्रिकेट खेलते हैं, जिस 25 क्रिकेट, क्रिकेट मतलब 25, तो ए लिखना पड़ेगा डी प्लस में ई प्लस में एफ प्लस में जी बराबर कितना 25 क्रिकेट खेल रहे हैं, 25 क्रिकेट खेल रहे हैं, राइट है। फिर करा जिसमें केवल क्रिकेट खेलते हैं, लो ग्यारह, ग्यारह स्टूडेंट जो केवल, तो जी जो है केवल क्रिकेट खेल रहा है, तो जी बराबर दे दिया ग्यारह, ग्यारह दे दिया। फिर करा जिसमें 7 क्रिकेट और फुटबॉल, किंतु, किंतु हॉकी नहीं, लो 7 जो ऐसे हैं क्रिकेट फुटबॉल, क्रिकेट फुटबॉल कौन है, क्रिकेट फुटबॉल ए है, 7 है जो क्रिकेट फुटबॉल खेलने वाले क्या हैं डी और ई, जिसमें कह दिया किंतु हॉकी नहीं खेलता, लो तो ई तो हॉकी भी खेल लेता है, तो ई हॉकी भी खेल रहा है, तो क्या, तो केवल क्या होगा, डी जो होगा फुटबॉल और क्रिकेट खेलेगा, राइट, इसके अलावा कोई और नहीं। तो इसमें डी बराबर कितना दे दिया, अब सात, क्रिकेट और फुटबॉल खेल रहे हैं सात, सात दे दिया। फिर करा यहाँ पे तीन फुटबॉल और हॉकी खेलते हैं, फुटबॉल और हॉकी, फुटबॉल और हॉकी, फुटबॉल हॉकी खेलने वाले क्या ना बी और ई। फिर करा किंतु क्रिकेट नहीं खेलते लोग, तो ई तो आ गया क्रिकेट में भी, तो खाली क्या हो जाएगा बी, बी बराबर कितना दे दिया तीन, तीन ए दे दिया। फिर करा और बारह फुटबॉल तथा क्रिकेट दोनों खेलते हैं लोग, बारह ऐसे अब बच्चे हैं जो फुटबॉल तथा क्रिकेट दोनों खेलते हैं, तो बारह फुटबॉल और क्रिकेट, फुटबॉल और क्रिकेट, फुटबॉल क्रिकेट मतलब डी प्लस ई, तो डी प्लस में ई बराबर कितना बारह, ए दे दिया। फिर करा कितने तीनों खेल खेलते हैं, तीनों खेल खेलते हैं, तीनों खेल खेलने की संख्या मतलब ई बराबर का दिया वाट, ई बराबर वाट। फिर करा कितने क्रिकेट और हॉकी किंतु फुटबॉल नहीं, क्रिकेट और हॉकी, क्रिकेट हॉकी के लिए आ गया, तो क्रिकेट और हॉकी मतलब एफ करा हम लोग को ज्ञात करने के लिए, अ, क्रिकेट और हॉकी कहाँ गया, क्रिकेट और हॉकी किंतु फुटबॉल नहीं, फुटबॉल नहीं, क्रिकेट और हॉकी फुटबॉल नहीं, मतलब क्या कर दिया एफ, एफ ज्ञात करने के लिए एफ बराबर वाट। फिर आ, खेलते हैं कितने विद्यार्थी हो गया। फिर कह रहा ना कितने केवल हॉकी खेलते हैं, हॉकी मतलब सी बराबर भी कह दिया वाट, हॉकी केवल हॉकी खेलते हैं, राइट है, केवल हॉकी खेलते हैं। फिर करा समूह में कितने बच्चे जो हैं, संख्या क्रिकेट संख्या की संख्या है, बच्चों की संख्या मतलब कितने बच्चे हैं जो फुटबॉल हॉकी क्रिकेट खेलते हैं, उस सारे बच्चे की संख्या ज्ञात करो। तो संख्या ज्ञात करना मतलब A plus B plus C plus E plus A plus G बराबर वाट, ए करा हम लोग को संख्या ए, ए इतना कह दिया इसमें क्वेश्चन में क्या करने के लिए, ज्ञात करने के लिए। तो शायद आप लोग ज्ञात कर सकते हैं। इसको मान लो समीकरण फर्स्ट और ए सेकेंड और ए थर्ड और ए फोर और ए रहने दो इतना ही, और ना ए, ए इसको यहाँ पे फाइव भी मान सकते हैं। लो अब क्या करो ना कि इसमें अगर हम लोग क्या ना ई का मान, ई का मान कैसे निकालें हम लोग, तो डी, डी का मान इसमें समीकरण में क्या ना फाइव में रख दो, डी का मान फाइव में रख दें तो क्या निकल जाएगा ई, ई निकल गया। अब ई निकल गया तो सब में ना अब, अब यहाँ पे इसमें, इसमें रख दो तो कुछ मान निकल जाएगा। तो सब आप लोग हल कर लेंगे, आप लोग हल कर लेंगे तो ई का मान तो इसमें तो डी का मान इसमें रखने पे ई का क्या ना ई का मान निकल जाएगा, ई निकल गया, बी डी जी निकल गया। तब क्या ना निकालना एफ, एफ भी तो निकला हुआ है, एफ निकला ही हुआ है, फिर क्या निकालना, सी, सी निकालना, तो सी निकालना तो इसमें B E F, B E F का मान रख दो, बी ई एफ का मान दिया होता है इसमें रख देंगे तो किसका मान निकल जाएगा, सी का, तो सबका मान निकल जाएगा, तो इसमें पुट कर देंगे, सब वैल्यू फाइंड हो जाएगा। तो ये आप लोग खुद से फाइंड कर लेंगे, जो केवल तो इसमें खाली ना वैल्यू निकालना था कि किसका क्या मान दिया हुआ, जो हम लोग ज्ञात कर ले, तो ये बन जाएगा क्वेश्चन नंबर 26। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 26 कंप्लीट। तो एक्सरसाइज हम लोग 1.4 कंप्लीट कर लिए। अब हम लेंगे नेक्स्ट क्लास में, अ, क्या ना 2.1 रिलेशन में, राइट है। तो थैंक यू स्टूडेंट, शुक्रिया। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अ, रिलेशन में, जिसको हम लोग हिंदी में बोलेंगे संबंध, वो नेक्स्ट क्लास में समझाया जाएगा। आज इतना ही, तो इसको जल्दी से कॉपी कर लो, फिर मिलते हैं कल। Thank you student.